Hello everyone, myself Dr. Sanskriti, Physiotherapist और आज इस वीडियो में हम discuss करेंगे about liver problems Generally, liver में कुछ ऐसे symptoms हमारी body हमें दिखाती हैं जो हम नहीं समझ पाते हैं जिसमें कि सबसे पहला symptom है liver का size increase होना यानि आपके पेट का size increase होना बहुत बार हमारे पास patients आते हैं और वो generally complain करते हैं कि हमें अपना पेट बढ़ा बढ़ा लग रहा है हमें normal size से जादा size लग रहा है अपने stomach का तो वो कौनसे causes हैं जिनकी वजह से आपके stomach का size increase हो जाता है आपके liver effect पढ़ता है और साथ ही साथ हम इस वीडियो में ये भी जानेंगे कि आपको अपने daily routine में क्या changes लेके आने हैं और ये भी जानेंगे कि कौनसे ऐसे causes हैं जिनकी वजह से आपके stomach का size increase होता है जिसे हम कहते हैं hepatomicale सबसे पहले मैं आपको बता दूँ आपने बहुत बार liver condition में एक नाम सुना होगा fatty liver fatty liver in the sense आपके liver पे fat का accumulation हो जाना जिसकी वजह से आपके liver का size बढ़ जाना और साथ ही साथ आपके stomach का भी size बढ़ जाना हम generally जब discuss करते हैं फिर doctors हमें यहीं बताते हैं कि आपके liver पे fat का accumulation हो रहा है लेकिन मैं आपको बता दूँ fat के अलावा भी copper as well as iron का accumulation भी आपके liver पे होता है जबी भी हमारा liver extra copper और extra iron को accumulate नहीं कर पाता है digest नहीं कर पाता है body secret नहीं कर पाता है तो वो आपके liver में इखटा होना शुरू हो जाता है and that ultimately results into increased size of liver और जब आपके liver का size बढ़ेगा this is quite obvious कि जबी आपकी किसी भी organ का size बढ़ेगा तो आपकी body के उपर वो देखने को मिलेगा जैसे बहुत बार pimple होता है तो आपको pimple अपके skin पे देखने को मिलता है same with liver जब आपके liver का size increase होता है तो हमें symptom कहां देखने को मिलता है हमारे stomach पे और हमारे stomach का भी size increase होता है specially जो सबसे ज़ादा हमें fat के disorders देखने को मिलता है और fat की problem देखने को मिलती है वो ladies में जादा देखने को मिलती है और बहुत सारे patients हमारी ladies ही होती है जो आती है और बताती है कि हमारा पेट पहले तो छोटा था लेकिन अब दिन पर दिन पेट बढ़ता हुआ जा रहा है साथ ही साथ उन्हें बहुत सारी दिक्कते और भी होती है उन्हें fatigue होता है साथ ही साथ abdominal pain भी होता है बार बार nausea, vomiting जैसी sensations भी लगी रहती है इसके अलावा आपने बहुत बार liver patients के मूझ से सुना हो गया फिर patients उन्हें डिसकस करते हैं doctors के साथ तो doctors उन्हें एक time बताते हैं cirrhosis अगर मैं cirrhosis की बात करूँ तो cirrhosis acute stage में नहीं होती है मतलब early stages में आपको cirrhosis की समस्या नहीं मिलेगी लेकिन हाँ जब आपके पेट का size बढ़ता ही जा रहा है और liver की समस्या बढ़ती ही जा रही है तो that ultimately results into cirrhosis मतलब cirrhosis एक chronic condition है जो बाद में होती है जब आप अपने symptoms को नहीं पहचान पाते हैं और आपके symptoms का treatment नहीं होता है तब जाके एक problem arise होती है cirrhosis की बढ़ता है that is of transplantation तो अगर आपके liver में कोई भी समस्या है अगर आपको बढ़ता हुआ size अपने stomach का नजर आ रहा है साथ ही साथ आपको भूक बहुत कम लग रही है पेट में generally दर्द रहता है specially right side में अगर आपको बहुत जादा pain होता है तो you do need to consult your doctor इसके रावा और कौन से problem हो सकते हैं हम बहुत बार liver के cases में एक नाम सुनते हैं hepatitis या फिर bacterial infections, viral infections या फिर parasitic infections ये कुछ ऐसे infections हैं जो आपके liver के ऊपर बहुत भारी impact डालते हैं और जिसकी वज़े से आपका liver fail होता शुरूँ हो जाता है तो अगर आप hepatitis के patients है, अगर आपको hepatitis है be it, hepatitis A, B और C अगर आपको hepatitis है, तो you do need to consult your doctor आपको अपना treatment जल्दे से जल्दे स्टार्ट करा रहा है क्योंकि ये आपको समझना होगा जब तक treatment आप ले रहे हैं acute stage में मतलब अगर early stages में आपने treatment start करवा दिया है तो आपकी recovery होने की chances बहुत जादा बढ़ जाते हैं लेकिन अगर आप wait करते हैं कि problem अपने आप ठीक हो जाएगी हम अपनी diet सुधार लेंगे, हम थोड़ी बहुत exercises कर लेंगे तो ये बिलकुल भी नहीं करना है क्योंकि आपकी acute condition है वो बहुत जलरी आपकी chronic condition में बदल जाएगी और फिर आपके पास transplantation के अलावा कोई treatment नहीं बचेगा तो अगर आपको ऐसी कोई भी समस्या हो रही है जो मैंने वीडियो में डिसकस किये साथ ही साथ एक main cause के बारे में अगर हम बात करें आपके liver के अंदर जिसकी वजह से आपके liver के size में भी फर्क पड़ता है और liver की functioning में भी फर्क पड़ता है तो अगर ये सब दिक्कते आपको हैं अगर ये सारे symptoms आपको देखने को मिल रहे हैं बॉडी के अंदर तो आपको समझना होगा कि आपका liver compensate कर रहा है आपके liver में बहुत ज़्यादा problems हो रही है और साथ ही साथ ये कुछ ऐसे causes हैं जो मैंने अपनी वीडियो में discuss के हैं और main दो causes के अदर हम बात करते हैं that is alcoholic and non-alcoholic बहुत बार जब भी liver patients आते हैं तो सबसे पहरे doctor उसे पूछते हैं कि आप alcohol का consumption करते हैं एक ऐसी condition होती है जब आपका liver आपके alcohol की वज़े से खराब हो रही है और बहुत बार हमारे patients ये शिकायत भी करते हैं बाक्टर साब हम तो alcohol ही नहीं लेते तो हमारे liver क्यों खराब हो रहा है क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मित है कि सिर्फ और सिर्फ liver damage या फिर kidney damage alcohol की वज़े से हो सकता है I do agree कि alcohol की वज़े से बहुत सारे organs हमारे खराब होते हैं लेकिन एक condition ऐसी भी होती है that is non-alcoholic fatty liver मतलब जो patients alcohol consume नहीं कर रहे हैं उनको भी liver damage की problem आ रही है तो वो किस वज़े से आ रही है आपकी unhealthy lifestyle की वज़े से साथी साथ आपकी unhealthy diet की वज़े से I hope जो भी मैंने कारण बताए हैं जो भी मैंने लक्षन बताए हैं आपकी liver की समस्या के वो आपको समझाए होंगे अगर वीडियो के regarding कोई भी query है या फिर आप liver patient है आप बहुत time से treatment ढून रहे हैं आपको को results नहीं मिल रहे हैं तो you do need to consult Shriyas हमाई doctors आपको best consultation provide करेंगे साथ ही साथ आपको best medicines, arvedic medicines और proper diet chart भी हमाई doctors आपको prescribe करेंगे अगर वीडियो के regarding कोई भी query है तो नीचे comment section में भी अपनी queries mention कर सकते हैं या फिर नीचे रहे नमबर पर call करके directly हमाई doctors और doctors की team से आप बात कर सकते हैं Thank you so much